दो हिजरी से ही रमज़ान के रोज़े फ़र्ज किए गए और रमज़ान की सत्रह तारीख को यानी तेरह मार्च छह सौ चौबीस को ISLAM की पहली जंग लड़ी गई, जो कि jang e badar के नाम से जानी जाती है। ये वो दौर था जब पैगम्बर ISLAM हुक्म इलाही लोगों को बताया करते थे और एक अल्लाह की इबादत करने को कहा करते थे, जिसकी वजह से मक्के के लोग उनकी जान के दुश्मन बन गए थे और आपको आखिरकार हिजरत कर मक्के से मदीने आना पड़ा। इस दौरान आपके साथ आपके चंद जानिसार साथी थे और ये सभी इबादत इलाही किया करते, नमाज पढ़ा करते थे और रोज़े फ़र्ज होने के बाद रोज़े रखा करते थे और हर काम अल्लाह की रजा से किया करते, तमाम तकलीफ़ों के बावजूद सब्र किया करते थे, मगर खुद आगे बढ़कर कभी लड़ाई नहीं की। लेकिन इसके बावजूद जब कुफ़ार नाकरीम से दुश्मनी की गरज से उन्हें नुकसान पहुंचाने की लगातार कोशिशें की तो अल्लाह ने अपने प्यारे नबी को हुक्म दिया कि ए नबी, जो तुम्हें तकलीफ़ पहुंचाए तुम उससे जंग करो। और इसके बाद ISLAM की तारीख में जो सबसे पहली जंग लड़ी गई वो है jang e badar, जो मदीने से करीब अस्सी मील दूर बद्र नामक जगह पर लड़ी गई, जिसमें एक तरफ मक्के के कुरैश कबीले के तकरीबन एक हज़ार बड़े बड़े योद्धा शामिल थे तो दूसरी तरफ पैगम्बर ISLAM के साथ उनके सिर्फ तीन सौ तेरह साथी शामिल थे, जिनमें से ज़्यादातर लोगों ने कभी जंग लड़ी ही नहीं थी। यहाँ तक कि जंग के किसी भी किस्म के साजो सामान तक उनके पास न। अभी जंग शुरू भी नहीं हुई थी कि उसके एक दिन पहले ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जगह पर सहाबा के साथ आए और एक डंडा लेकर लकीर खींच गोल दायरा बनाया। किसी की समझ में कुछ नहीं आया तो सहाबा ने वजह जाननी चाहिए। तब अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इस जगह पर अबू जहल मारा जाएगा। कुछ दूरी पर दूसरा दायरा खींचा और फरमाया कि उमैया यहाँ मारा जाएगा। तीसरा दायरा खींचकर फरमाया सयबा यहाँ मारा जाएगा। चौथी लकीर खींचकर फरमाया कुतबा यहाँ मारा। किसी भी जंग में अमूमन होता तो ये है कि पहले जंग होती है और लोग मारे बाद में जाते हैं, मगर कुर्बान जाए आका के हालते गब के इल्म पर जिसमें जंग बाद में हुई और मरने वालों की खबर पहले दे दी गई। अबू जहल वो बदबख्त था जिसने अल्लाह के रसूल को बहुत बुरा भला कहा था, उन्हें बहुत तकलीफ़ पहुंचाई थी। इस बदबख्त को जब अल्लाह के रसूल और उनके जानिसारों की खबर मिल गई तो उसने सोचा कि उनकी तादाद ही कितनी है, मुट्ठी भर, इसलिए अच्छा मौका है सबको हलाक करने का, ताकि कोई मोहम्मद के खुदा को मानने वाला ही नहीं रहेगा तो ISLAM वैसे ही ख़त्म हो जाएगा। जब जंग शुरू हुई तो दुश्मनों की तादाद कई गुना अधिक थी, जिसमें कुरैश कबीलों वालों में मौजूद बहुत से लोग किसी न किसी के करीबी रिश्तेदार भी थे। यहाँ तक कि कोई किसी का बाप तो कोई चचा मामू भी था।
तब अल्लाह के रसूल ने अपने रब से दुआ की कि ऐ मेरे रब, अगर इस जंग में हम नाकाम रहे तो फिर तेरी इबादत करने वाला कोई ना रहेगा। अल्लाह ने इस जंग में उनकी मदद फरमाई। इस जंग में अल्लाह के रसूल की तरफ से एक सहाबी उमेदा बिन हारिस ने उस वक्त आपसे जन्नत के बारे में पूछा कि या रसूल अल्लाह, अगर मैं शहीद हो गया तो क्या मुझे भी जन्नत मिलेगी? आपने उससे कहा, हाँ, बेशक तुम जन्नती हो। और इस बहादुर सहाबा ने बहादुरी से लड़ते हुए शहादत पाई। अचानक ही जंग के दौरान महाज और मुअव्विस नाम के दो बद्दू आए। एक दस और दूसरा बारह साल का था। दोनों बधा ने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ से अबू जहल के बारे में जानकारी ली। उन्होंने उन बधा से पूछा, तुम क्यों पूछ रहे हो? तुम्हें जंग से दूर रहना है। मगर उन बधा ने कहा, वो गुस्ताख हमारे आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देता था, हम उसे मारेंगे। कहते हुए दोनों हाथ में छोटी तलवारें लिए वे दुश्मनों के लश्कर में घुसते चले गए। वे अबू जहल तक पहुँचे और ऐसा मारा कि वह जमीन पर गिरकर तड़पने लगा। अबू जहल को भी ये खबर लग चुकी थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके शहीद होने की जगह के बारे में तक बतलाया है। तब वह अपने साथियों से पूछने लगा कि क्या यह वही जगह है जहां लकीर खींची गई थी? उसके साथियों ने हाँ कहा तो वह छटपटाते हुए दायरे से बाहर निकलने लगा, लेकिन नहीं निकल पाया। तब साथियों से कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भविष्यवाणी को झूठी साबित करना है, मुझे इस दायरे से बाहर निकालो। साथी उसे उठाने के लिए झुके ही थे कि अबू जहल ने दम तोड़ दिया। jang e badar में अबू सुफियान के तीन बेटे ISLAM की मुखालिफत में लड़े, मुआविया, हंजला व अम्र। हंजला हजरत अली करामल्लाहु ताला अन्हु के हाथों कत्ल हुआ, अम्र कैदी बना और मुआविया मैदान से भाग गया था। इस जंग में सत्तर कुफार मारे गए और इतने ही घायल हुए, कुछ को बंदी बनाया गया तो कुछ जान बचाकर भाग गए। अल्लाह के रसूल के तरफ से जंग करने वालों में छह मुहाजिर और आठ अंसारी शहीद हुए और आखिरकार हक की जीत हुई। लड़ाई खत्म होने के बाद अल्लाह के रसूल को बेचैन देखकर एक सहाबा ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, आप परेशान क्यों हैं? आपने फरमाया, कैदियों को जो रस्सियाँ बांधी गई है उन्हें ढीली करो, इनमें मेरे चचेरे भाई अब्बास भी हैं। और फिर उनके हुक्म के मुताबिक सभी कैदियों को फिदिया लेकर छोड़ दिया गया। इनमें जो पढ़े लिखे कैदी थे उनका फिदिया ये था कि वो दस बधा को लिखना पढ़ना सिखाएंगे। ये था अखलाक और इंसाफ हमारे प्यारे आका नबी ए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिन्होंने दुश्मनों को भी कभी कोई तकलीफ नहीं दी। सुभान अल्लाह।